जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक जबरदस्त जानकारी दूंगा। दोस्तों केंद्र सरकार की तरफ से ministry of finance, department of expenditure की तरफ से आप लोगों के लिए खुशखबरी है। जी हां दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से एक मीटिंग करी गई थी और दोस्तों इस मीटिंग में कुछ अहम फैसले लिए गए pension भोगियों के लिए, pension धारकों के लिए। और दोस्तों ये फैसले थे FMA को लेकर और arrear को लेकर, जैसा कि आप पीछे थंबनेल में भी देख रहे हैं। वाह, 65 लाख पेंशन धारकों के लिए खुशखबरी, arrear और FMA को लेकर बड़ा तोहफा जारी। जी हां दोस्तों, ये आप लेटर देख रहे हैं, ये लेटर है government of India, ministry of finance, department of expenditure का। एक मीटिंग आयोजित हुई थी, एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू एक मीटिंग हुई थी जिसमें कुछ फैसले लिए गए arrear को लेके और FMA को लेके। तो दोस्तों इन्हीं जानकारियों को मैं आज के इस वीडियो में दूंगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको लेटर दिखा देता हूं। ये लेटर है government of India, ministry of finance, department of expenditure का। दोस्तों ये लेटर है एक ऑफिस मेमोरेंडम, जिसमें कहा है implementation of arrear of pension and fixed medical allowance, यानी arrear को लेके कई ऐसे पेंशनर हैं जिनको arrear के बारे में पता नहीं होता, FMA के बारे में कोई जानकारी नहीं होती। तो दोस्तों CPAO यानी सेंट्रल pension अकाउंटिंग ऑफिस की तरफ से यह आदेश दिया गया है बैंकों को, CPPC को, जो भी pension डिसबर्सिंग एजेंसी है, कैसे पेंशनर को पता लग पाए अपने arrear की जानकारी और FMA की जानकारी, fixed medical allowance की जानकारी। तो दोस्तों इस लेटर को मैं आपको पूरी तरह सही से समझाऊंगा कि FMA को लेकर और arrear के बारे में इन्होंने क्या कहा है। चलते हैं दोस्तों, इस लेटर को समझते हैं। आपको बता दूं कि pension धारकों के EPPO में fixed medical allowance और arrear का कॉलम ना रहने से उनको समझ में नहीं आता था कि उनको arrear कितना मिला है। जी हां दोस्तों, अभी भी ऐसे कई पेंशनर हैं जिनको कुछ arrear नहीं मिला, जैसे सर्कुलर 568 का, सर्कुलर 631 का, orop 2 का arrear, लेकिन पेंशनर को पता नहीं रहता कि ये किस चीज का arrear है। तो पेंशनर फिर लगातार सीपीग्राम में शिकायत डालते हैं, बाद में जाकर उनको arrear मिलता है। लेकिन उनमें से कुछ ऐसे पेंशनर होते हैं जिनको पता नहीं रहता कि जो हमारे खाते में arrear आया वो किस चीज का arrear है। तो दोस्तों pension मंत्रालय ने यहाँ पे एक मीटिंग करी थी जिसमें कहा गया कि पूरी जानकारी arrear की आप PPO में मेंशन करें, चाहे वो किसी सर्कुलर का भी arrear हो, ताकि पेंशनर को सही से पता लग जाए कि वो किस सर्कुलर का arrear है। जी हां दोस्तों, क्योंकि काफी पेंशनर हैं जिनको पता नहीं रहता कि मेरे खाते में ये किस चीज का arrear आ गया, उन्हें पता नहीं रहता। तो दोस्तों इसकी जानकारी है pension disbursing agency के पास कि वो आपको प्रोवाइड करेगी कि आपको बताएगी कि किस चीज का वो arrear है। अगर वो नहीं बताती तो दोस्तों फिर आप कंप्लेन करेंगे। फिर दोस्तों क्या लिखा है, कितना मिलने वाला arrear है या फिर इससे पहले कितना मिल गया, इसकी जानकारी कई बार पेंशनर को नहीं होती। इसके साथ ही साथ पता नहीं चलता कि FMA की स्थिति क्या है। लेकिन अब pension धारकों की इस समस्या का निजात केंद्र सरकार ने कर दिया है। जी हां दोस्तों, कई बार आपको FMA का भी arrear मिलता है। अगर FMA आपको पहले से नहीं मिल रहा तो बाद में arrear दिया जाता है। कई पेंशनर को पता नहीं रहता कि मेरे को FMA मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों ये आपको सारी जानकारी देगा pension disbursing agency, चाहे वो स्पर्श हो, चाहे वो CPPC हो या फिर बैंक हो। तो दोस्तों pension मंत्रालय ने ये डायरेक्ट आदेश दिए हैं pension disbursing agency को कि पेंशनर को कोई भी प्रॉब्लम ना हो arrear को लेके या फिर FMA को लेकर। तो दोस्तों कुछ कंटेंट हैं, इसी लेटर के कंटेंट है जो मैं आपको समझाऊंगा। pension धारकों को अब नहीं होगी असुविधा, EPPO में शामिल किया जाएगा। बैठक में लिया गया निर्णय, जैसा मैंने आपको बताया एक मीटिंग हुई थी उसमें निर्णय लिए गए हैं। इस तारीख तक सिस्टम में बदलाव करना है, मैनुअल प्रक्रिया से मिलेगी निजात। इन टॉपिक पे मैं डिस्कस करूंगा, आपको समझाऊंगा। सबसे पहले दोस्तों आप यहां पे देख रहे हैं मीटिंग हो रही है government of India ministry of finance की तरफ से। क्या निर्णय लिए गए हैं आपके लिए, pension भोगियों के लिए, ये जानते हैं। वित्त मंत्रालय के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के अंतर्गत CPAO के द्वारा 65 लाख pension भोगियों के लिए शानदार तोहफा जारी किया है। अब pension भोगियों के EPPO में fixed medical allowance FMA और arrear का कॉलम भी शामिल किया जाएगा। जी हां दोस्तों, ये देखने में आया है कि कई पेंशनर के PPO में, EPPO में fixed medical allowance का कॉलम ही नहीं है, arrear का कॉलम ही नहीं है। ज्यादातर पेंशनर के PPO में arrear का कॉलम नहीं होता है। यानी जो भी आपको arrear मिला वो एक अलग शीट में दर्शाया जाए, वो एक अलग शीट में दिया जाए, ताकि पेंशनर को पता लग पाए कि वो किस चीज का arrear हमें मिला है और वो कब भुगतान हुआ। तो arrear के बारे में जानकारी, FMA के बारे में जानकारी आपके PPO में मेंशन होनी चाहिए pension disbursing agency द्वारा, चाहे वो रिकॉर्ड हो, चाहे वो PCDA हो, चाहे वो स्पर्श हो, चाहे वो CPPC हो या बैंक हो, वो आपको सारी जानकारी देगा arrear की और FMA की। चलते अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों pension धारकों को अब नहीं होगी असुविधा। जो आपको परेशानी होती थी arrear से जुड़ी, FMA से जुड़ी, वो अब नहीं होगी। इसके माध्यम से pension भोगी अपने fixed medical allowance और arrear की जानकारी कुछ सेकंडों में प्राप्त कर सकते हैं। CPO द्वारा सभी pension भुगतान करने वाली बैंकों के CPPC के प्रमुख हेड को आदेश दिया है कि वे अपने सिस्टम को इस प्रकार से अपग्रेड कर लें ताकि pension धारकों को किसी भी तरीके की असुविधा ना हो। दोस्तों जैसा आपको पता है स्पर्श भी एक सॉफ्टवेयर है, पूरा एक सॉफ्टवेयर बना रखा है जहां से आपकी pension आती है। ऐसी दोस्तों पीसीडी है, ऐसी दोस्तों सीपीपीसी है, ये सारे सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं सेंट्रल के। जो भी आपकी pension आती है ये सब ऑटोमेटिकली आती है। अब कोई भी कार्य, कोई भी काम, कोई भी pension से जुड़ा काम अब कोई मैनुअली नहीं होता, डायरेक्ट कंप्यूटराइज होता है। तो दोस्तों इन्होंने आदेश दिए कि जो भी आपका सिस्टम है, चाहे वो स्पर्श हो, चाहे वो पीसीडी का हो, चाहे वो सीपीपीसी सॉफ्टवेयर हो, कुछ भी हो, उसको आप अपग्रेड कर लें ताकि पेंशनर को आगे अपग्रेड किया जा सके, उनको नई जानकारियां दी जा सके। एरियर से जुड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है, FMA से जुड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है, वो उनको दी जा सके। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों सिस्टम अपग्रेड करने की बात कही गई है, चाहे वो स्पर्श हो, चाहे वो सीपीपीसी हो, जहां से आपकी pension आ रही है। सिस्टम अपग्रेड होंगे तो फिर pension धारक भी अपग्रेड हो सकेंगे, उनको भी जानकारियां मिल सकेंगी। फिर क्या लिखा है दोस्तों, ईपीपीओ में शामिल किया जाएगा। सीपीओ ने बताया कि भविष्य में pension धारकों के fixed medical allowance और उनके एरियर से जुड़े सभी केस डिजिटली रूप से भेजे जाएंगे। जी हां दोस्तों, आगे चलकर आपके ppo में हर एक चीज मेंशन होगी कि कौन सा एरियर आपको कब मिला, कितना मिलने वाला है, सब कुछ आपके ईपीपीओ में होगा, ppo में होगा, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी FMA को लेकर fixed medical allowance का पैसा अगर आप ले रहे हैं तो वो भी मेंशन होगा। वैसे कुछ ppo में शामिल होता है FMA का पैसा कि इतना आप ले रहे हैं, लेकिन कुछ दूसरे डिपार्टमेंट के केस है जिसमें पेंशनर के ppo में FMA का कॉलम नहीं होता। तो दोस्तों एरियर और fixed medical allowance का कॉलम आपके ईपीपीओ में होगा, ppo में होगा, और वो भी डिजिटली रूप से कंप्यूटराइज के थ्रू। अब pension धारकों के ईपीपीओ में fixed medical allowance और एरियर का कॉलम रहेगा, जिससे pension भोगी इन बातों से अवगत हो सकेंगे। जी हां दोस्तों, सब जानकारी आपके ईपीपीओ में होगी, ppo में होगी। अगर नहीं है तो आगे चलकर आपका ईपीपीओ ppo update किया जाएगा। जी हां दोस्तों, और सारी जानकारी आपको ईपीपीओ मिलेगी। अगर कोई FMA छूट गया आपका या फिर एरियर छूट गया, उसकी जानकारी भी आपको pension disbursing agency देगी। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। बैठक में लिया गया निर्णय। जी हां दोस्तों, बैठक में निर्णय लिया गया है ये मीटिंग में। सीपीओ द्वारा 6/5/2024 को जारी सर्कुलर के अनुसार, दोस्तों जैसा मैंने आपको एक लेटर दिखाया था वो है ये, 6/5/2024 को जारी सर्कुलर के अनुसार इस मामले में बैठक हो चुकी है। बैठक में pension एरियर और fixed medical allowance को लेकर विस्तृत चर्चा की गई थी।
उसके बाद यह निर्णय लिया गया है कि इन्हें ईपीपीओ में शामिल कर दिया जाए। चाहे आपका कोई सा भी ईपीपीओ है, चाहे आपको स्पर्श का मिला हो, चाहे आपको पहले मिला हो, जो भी आपके ppo हैं वो आपको प्रोवाइड करा जाए और उसमें एरियर से जुड़ी जानकारी, FMA से जुड़ी जानकारी मेंशन हो। ये बोला है सीपीपीसी को, जो भी पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी है, ताकि पेंशन भोगी अवगत हो सके कि उनको कितना एरियर मिला है, कितना मिलने वाला है, कितना fixed medical allowance मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, कितना एरियर आपको मिल गया। बहुत से पेंशनर है जिनको जानकारी नहीं है इसके बारे में, मुझे भी नहीं पता कि किन पेंशनर को कितना एरियर मिल गया। तो दोस्तों पेंशनर को क्या पता होगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत से पेंशनर हैं उनको नहीं पता कि किस चीज का एरियर हमें मिला है, उनके खाते में आया है, पासबुक भी अपडेट है, सब कुछ है उनके पास, लेकिन यह पता नहीं कि वो किस चीज का एरियर है। हो सकता है कि वो FMA का एरियर हो, हो सकता है कि वो 568 का एरियर हो, हो सकता है 631 का एरियर हो। बहुत से एरियर हैं दोस्तों जो आपको मिले हैं, इंस्टॉलमेंट में भी मिले हैं और पूरा लमसम पेमेंट भी मिला है, लेकिन पेंशनर को इसके बारे में नहीं पता होता। जाहिर है दोस्तों इतना सारे एरियर मिलेगा तो कैसे याद रखा जाएगा। हाँ, कुछ पेंशनर हैं जिनको पता है कि ये हमारा एरियर आया था उस टाइम। तो दोस्तों ये सारी जानकारी आपको देंगे पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी। कोई पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी आपको मना नहीं करेगी कि हम नहीं बता रहे ये किस चीज का एरियर है, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो सीपीपीसी हो, चाहे वो डीपीडी हो या फिर ट्रेजरी हो। यानी कितना एरियर आपको पहले मिला उसकी जानकारी प्रोवाइड कराएंगे, कितना मिलने वाला है उसकी जानकारी प्रोवाइड कराएंगे, कितना fixed medical allowance मिल रहा है, कितना आप FMA का पैसा ले रहे हैं उसकी जानकारी प्रोवाइड कराएंगे। सारी जानकारी A to Z pension disbursing agency आपको प्रोवाइड कराएगी। अगर वो नहीं कराती तो उस पर एक्शन लिया जाएगा। फिर दोस्तों इस तारीख तक सिस्टम में बदलाव करना है। जी हाँ दोस्तों, अब इन्होंने तारीख भी दे दी। सभी पेंशन भुगतान करने वाले बैंकों के सीपीपीसी के हेड से कहा गया है कि वे 15/5/2024 तक सिस्टम में जरूरी बदलाव कर लें। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने डेट रखी थी 15 मई की कि 15 मई तक जितने भी सीपीपीसी हैं वो अपने सॉफ्टवेयर को अपग्रेड कर लें। उसी के अनुसार पेंशन भोगियों को वो जानकारी देंगे, एरियर से जुड़ी हुई या फिर FMA से जुड़ी हुई। इन्होंने डेट निश्चित करी थी मीटिंग में। फिर क्या हुआ, इसके सार्थक नतीजे मिलने के बाद fixed medical allowance और एरियर से जुड़े सभी केसों की प्रक्रिया डिजिटली रूप से पूरी होगी। जी हां दोस्तों, ईपीपीओ में fixed medical allowance और एरियर ये दोनों कॉलम शामिल होने के बाद पेंशन धारकों को किसी तरीके की कोई समस्या नहीं आएगी। जी हां दोस्तों, अगर आपके ppo में सब कुछ चीजें मेंशन हो, आपके आंखों के सामने हो, तो दोस्तों आपको फिर कहीं पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर मुझे नहीं लगता कि आपको कोई परेशानी होगी। आपको यह भी पता लग जाएगा कि आपको आगे किस चीज का एरियर मिलना है। अब मान लेते हैं orop 3 आपकी डिक्लेयर हो गई, मान लेते हैं आपको orop 3 का एरियर मिलना है आगे, मान लेते हैं जस्ट फॉर एग्जाम्पल।
अब दोस्तों इसकी जानकारी अगर आपको पहले ही मिल जाए कि इतनी किश्त आपके खाते में आएगी, इतना टोटल एरियर आपका बनता है, यानी पहले से ही अगर आपको इसके बारे में जानकारी हो तो फिर एरियर लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो दोस्तों ये सब चीजें सॉफ्टवेयर पे डिपेंड है, पहले से ही प्री कैलकुलेटेड है, अगर वो आपको बता दी जाए तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों यही प्रस्ताव रखा गया, यही जानकारी मीटिंग में उठाई गई ताकि आपको सब चीजें पता लग पाए, कितना एरियर मिला आपको पहले, कितना आगे मिलने वाला है, कितना आपको FMA का पैसा मिल रहा है, अगर नहीं मिला पहले से तो कब से नहीं मिला, उसका भी क्या एरियर बनता है, सारा कुछ आपको पहले ही पता लगेगा तो आपके लिए फिर इजी हो जाएगा। तो दोस्तों यही मीटिंग में बताया गया था, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। मैनुअल प्रक्रिया से मिलेगी निजात। या दोस्तों जो CPPC, जो स्पर्श या फिर DPDO treasury जो मैनुअल तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, वो सॉफ्टवेयर बेस पे काम कर रहे हैं, तो इससे आपको ही आसानी होगी, पेंशनर को ही फायदा होगा। जैसे अभी orop 3 pension table आएगी तो जो डाटा लिया जाएगा पेंशनर का वो सब कंप्यूटर में फीड है। अब कोई मैनुअल तरीके से कोई काम नहीं करता कि PPO देखा जा रहा है, एक एक PPO देख रहे हैं, पेंशन इतनी देख रहे हैं, फिर उसमें से मिनिमम मैक्सिमम कैलकुलेटर में निकाल रहे हैं, उसमें तो बहुत टाइम लग जाता है। अब ऐसा नहीं होता, सब कुछ कंप्यूटर के सामने है, PPO भी आपके फीड है, सब कुछ स्कैन करके कंप्यूटर पे है, सारा कुछ कंप्यूटर में फीड है। सिंपल सा एक फॉर्मूला लगाना है एवरेज निकालने के लिए और आपका orop 3 निकल के आ गया। तो सब कुछ कंप्यूटराइज है। इस प्रकार पेंशन धारकों को मैनुअल प्रक्रिया से निजात मिलेगी। कोई भी पेंशन भोगी EPPO में यह देख सकेगा कि उसके fixed medical allowance या एरियर की क्या स्थिति है। जी हां दोस्तों, अब पेंशनर भी अपने अलग से कागज नहीं ढूंढेगा पुराने, कई बार वो लिख के रखते हैं कि हमें इतना एरियर मिला, ये इस चीज का एरियर है। अगर सब कुछ आपको एक ही कागज में मिल जाए PPO में तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, चाहे वो FMA हो या फिर कोई एरियर हो। CPO ने बताया कि अगर पेंशन भुगतान करने वाली बैंकों को इस प्रक्रिया को शुरू करने में कोई परेशानी आती है तो उस स्थिति में टेक्निकल मदद के लिए धीरज कुमार साइंटिफिक अफसर SBCPO से संपर्क कर सकते हैं। इन्होंने यह भी बता दिया कि अगर कोई स्पर्श हो गया, CPPC हो गया, बैंक हो गया, अगर उनको कोई दिक्कत आती है सॉफ्टवेयर अपडेट करने में या फिर पेंशनर का डाटा अपडेट करने में, फीड करने में, तो दोस्तों उन्होंने बताया कि एक साइंटिफिक अफसर है, उससे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो स्पर्श के अधिकारी हो, चाहे वो CPPC के अधिकारी हो, वो भी इनसे सलाह ले सकते हैं ताकि वो पेंशनर का आसानी से काम कर सके। तो दोस्तों ये जानकारी थी जो मैंने आपको दी है।
I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। और दोस्तों ये फैसला आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो केंद्र सरकार ने लिया है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने लिया है, क्योंकि दोस्तों ये सारी चीजें अपडेट होना बहुत जरूरी है। सिर्फ सीपीपीसी या फिर स्पर्श पेंशन डिस्बर्सिंग एजेंसी को ही नहीं, आपके पास भी अपडेट होना जरूरी है। जब ये अपना सॉफ्टवेयर अपग्रेड कर देंगे, जब आपके ईपीपीओ अपग्रेड कर देंगे, तो दोस्तों इससे आपको ही फायदा मिलेगा। आपको सारी जानकारी एडवांस में ही मिल जाएगी। जैसे कि स्पर्श आपको पहले ही एडवांस मैसेज भेज देता है पेंशन आने का, या फिर आपके पास पहले ही एरियर का मैसेज आ जाता है कि आपका एरियर इतना आएगा। तो दोस्तों ये सब एडवांस है जो स्पर्श कर रहा है। और भी चीजें हैं जो सही होना बाकी है, अभी स्पर्श ने सुधारी नहीं है। लेकिन दोस्तों ये इंस्ट्रक्शन मिलने के बाद, ये मीटिंग होने के बाद, जितनी भी पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी है, चाहे वो सीपीपीसी हो, डीपीडी हो, स्पर्श हो, उनके पास भी ये खबर पहुंचेगी और वो तुरंत इस पे एक्शन लेंगे। आपके ppo अपग्रेड करेंगे, आपके कॉरिजेंडम ppo अपग्रेड करेंगे, वो आपको सही टाइम पे देंगे, सारी चीजें उसमें सही मेंशन करेंगे, सारा डेटा उसमें सही मेंशन करेंगे, आपको कोई दिक्कत ना हो इस वजह से। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा फैसला था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का, जो उन्होंने ये लेटर निकाला। और हम ये उम्मीद करते हैं कि इस लेटर का असर हर एक पेंशन डिस्बर्सिंग एजेंसी पे पड़े और एरियर से जुड़ी जो भी आपकी समस्याएं हैं, FMA से जुड़ी जो भी आपकी समस्याएं हैं, डेटा करेक्शन से जुड़ी जो भी आपकी समस्याएं हैं, वो सब दूर हो सके और उसका असर आपके ppo में दिखे, ईपीपीओ में दिखे, स्पर्श ppo में दिखे और सारी जानकारी आपको ppo में प्राप्त हो। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर मैं आपको देता रहता हूं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं अपने ग्रुप में। तब तक के लिए दोस्तों मैं वीडियो यही एंड करता हूं। लाइक, चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much.